दोस्तों Hssc CET को लेकर जो है एक बड़ी खबर है। क्या आने वाले समय में जो है आपको सीईटी से मुक्ति मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी? क्या आने वाले समय में भी जो है सीईटी से ही भर्तियां आपकी करवाई जाएंगी या फिर जो है सीईटी को बिल्कुल ख़त्म ही कर दिया जाएगा? अभी भी जो है दोस्तों एक जो है बड़ी खबर आई है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल Yogi Smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Yogi Smart जॉब या जॉब से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब जरूर करें। बेल आइकन को जो है दोस्तों ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों Hssc CET को लेकर जो है अभी भी एक बड़ी खबर आई है। क्या आने वाले समय में भी जो है दोस्तों सभी भर्तियां आपकी सीईटी से होंगी या फिर आपको सीईटी से मुक्ति मिलेगी? जब से हरियाणा में सीईटी आया है दोस्तों, इससे काफ़ी जो युवा हैं वो परेशान हैं, काफ़ी क्या सभी युवा परेशान हैं सीईटी के कारण, और ख़ास करके वो कैंडिडेट ज़्यादा परेशान हैं जो कि हर साल जो है दसवीं पास होते हैं, बारहवीं पास, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं और भर्तियों के लिए इंतज़ार करते हैं। लेकिन जब से हरियाणा में सीईटी आया है तो इसमें क्या है कि भाई आपका एक सीईटी का एग्ज़ाम हो चुका है ग्रुप सी के लिए, एक एग्ज़ाम हो चुका है आपका ग्रुप डी के लिए। उसके बाद जो है दोस्तों एक भी एग्ज़ाम जो है hssc के द्वारा आपके नहीं करवाए गए हैं, हरियाणा सरकार के द्वारा एक भी एग्ज़ाम आपका और नहीं करवाए गए हैं। एग्ज़ाम भी जो है दोस्तों लगभग एक साल से भी ज़्यादा जो है एग्ज़ाम को भी हो चुके हैं। और उस समय भी जो है दोस्तों जब सीईटी आपका ग्रुप सी के लिए करवाया गया था उसमें भी जो है दोस्तों नौ साढ़े नौ लाख कैंडिडेट जो हैं अनक्वालीफाई हुए थे, जितने उन्हें जो है आवेदन किया था इसके लिए। उसके बाद जो है दोस्तों कैंडिडेट दसवीं पास भी हुए हैं, कैंडिडेट बारहवीं पास भी हुए हैं, कैंडिडेट जो हैं ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन भी कैंडिडेट ने कंप्लीट की है, लेकिन उनको इन भर्तियों में जो है आवेदन करने का मौका नहीं मिला, वो इन भर्ती प्रक्रिया से बाहर हैं। यहाँ तक कि जो आपकी अब हरियाणा पुलिस की नई जो भर्ती आई है, जो कैंडिडेट हरियाणा पुलिस भर्ती का इंतज़ार करते हैं, उनके लिए जो है दोस्तों ये बड़ी दुखद खबर भी हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि भाई इसमें भी केवल और केवल सीईटी पास कैंडिडेट ही जो है आवेदन कर सकते हैं। जो आपकी पाँच हज़ार कांस्टेबल के पदों पर जो भर्ती आई है, आपकी एमएपी के पदों पर जो भर्ती आई है हरियाणा पुलिस में, तो इसमें क्या है कि केवल और केवल सीईटी पास कैंडिडेट ही जो है आवेदन कर सकते हैं। और जो बाकी जो कैंडिडेट जो बच गए हैं, जो भाई अनक्वालीफाई हो गए थे एक या आधे नंबर से, या फिर जो कैंडिडेट अब की बार दसवीं या फिर बारहवीं पास हुए हैं, वो कैंडिडेट तो बिल्कुल ही बाहर हैं। इसके अलावा इसमें भी जो है दोस्तों बीस हज़ार कैंडिडेट ही बार बार घूम रहे हैं सभी भर्तियों में, वो चाहे हरियाणा पुलिस की भर्ती हो, आपकी अन्य कोई ग्रुप नंबर छप्पन, ग्रुप नंबर सत्तावन हो, तो बीस हज़ार जो कैंडिडेट हैं, जो टॉपर जो बीस हज़ार कैंडिडेट हैं वो सभी भर्तियों में घूम रहे हैं। ये भी नहीं है कि भाई जितने सीईटी पास हुए हैं कैंडिडेट उन सभी को इसमें बैठने का मौका दिया जा रहा है। इनकी जो पॉलिसी है वो भी जो है दोस्तों एक अलग तरीके की पॉलिसी है भाई। इसमें भी केवल और केवल बीस हज़ार कैंडिडेट ही बार बार सभी ग्रुप में घूम रहे हैं, वो चाहे ग्रुप नंबर एक हो, ग्रुप नंबर दो हो, ग्रुप नंबर छप्पन, ग्रुप नंबर सत्तावन, हरियाणा पुलिस भर्ती हो या फिर अब आने वाली जो हरियाणा पुलिस भर्ती है वो हो, तो ये बीस पच्चीस हज़ार जो कैंडिडेट हैं वो ही जो है बार बार एग्जाम में बैठ रहे हैं। आने वाले समय में जो है दोस्तों सीईटी ख़त्म होने की आपकी जो है कुछ संभावनाएं नज़र आ रही हैं। अगर हरियाणा में कांग्रेस सरकार आती है, आप दोस्तों आप ये कमेंट मत करना कि भाई आप कांग्रेस सरकार से हैं या फिर बीजेपी सरकार से हैं, हमारे लिए सब कुछ सेम है, एक समान है हमारे लिए सभी। बीजेपी भी एक समान है, जेजेपी भी, भी कांग्रेस भी, और सभी जो पार्टी हैं वो सभी एक समान है। लेकिन जो खबर निकल के आ रही है उसके अनुसार जो है दोस्तों सीईटी से आपको मुक्ति मिल सकती है अगर हरियाणा में कांग्रेस की सरकार आती है। सीईटी से, फैमिली आईडी से, इन सभी से आपको एक छुटकारा मिल सकता है, क्योंकि बीजेपी सरकार के द्वारा ये नए नए शुरू किए गए थे, वो चाहे आपकी फैमिली आईडी हो और चाहे वो आपके जो है सीईटी हो, तो इसमें नए नए को जो है दोस्तों शुरू में इतना उस बारे में नॉलेज नहीं होती है, तो इसलिए जो है ये सभी चीज़ें जो है उलझ रही हैं। सबसे ज़्यादा जो है आपकी फैमिली आईडी के कारण भी जो है समस्याएं हैं कि भाई जो गरीब परिवार है उसको अमीर बना दिया गया है, अमीर जो है उसको गरीब बना दिया गया है। तो इस प्रकार के मामले भी जो हैं आपके लगातार फैमिली आईडी से भी आ रहे हैं और सीईटी से जो तो है हर परेशान ही परेशान, हर युवा परेशान है सीईटी से। तो आपकी क्या राय है दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना, और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी वीडियो को जो है लाइक शेयर कमेंट आप ज़रूर करें। चैनल पर जो है पहली बार आए हैं दोस्तों यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जो है दोस्तों ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।